हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके साथ मूंगफली और chana dal की एक तीखी सी चटपटी सी चटनी की रेसिपी शेयर करने जा रही हूँ। ये चटनी नारियल की चटनी से भी बहुत अच्छी लगती है और इसे आप किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ बनाकर खा सकते हो। अगर घर में आपके पास नारियल अवेलेबल नहीं है और आपको साउथ इंडियन खाने का बहुत मन हो रहा है तो आप ये चटनी बनाओ और खाओ, आपको नारियल की चटनी से भी ये tasty लगेगी। तो इसमें मैंने डाला है हाफ़ कटोरी मूंगफली और एक कटोरी chana dal. रेशियो आप हमेशा याद रखना हाफ इज़ टू वन का है। उसके बाद इसमें मैंने डाला है आठ से दस कली लहसुन की और तीखेपन के हिसाब से लाल मिर्ची। आप लाल मिर्ची की क्वांटिटी अपने टेस्ट के हिसाब से घटा बढ़ा सकते हो। और इसको मैंने दो से तीन मिनट ड्राई रोस्ट किया है और ये सारा प्रोसेस आपको करना है लो फ्लेम पे। दो से तीन मिनट ड्राई रोस्ट करने के बाद इसको मैंने एक प्लेट में निकाल लिया है और इसको ठंडा होने दिया है। ठंडा होने के बाद मिक्सचर जार में मैंने इसको डाल दिया है और आपको एक चीज़ का ध्यान रखना है, इस चटनी को आपको पानी में नहीं पीसना है बल्कि इमली के पानी में पीसना है। किस चीज़ की पानी में? इमली की पानी में। उसके बाद आप इसका एक स्मूथ सा पेस्ट बना लो और इसमें मैंने नमक ऐड कर दिया है स्वाद के अनुसार। अब इस चटनी को हम तड़का लगाते हैं। इसके लिए मैंने सरसों का तेल लिया है, उसमें मैंने करी पत्ता डाला है। उसके बाद जब ये करी पत्ता अच्छे से चटक गया है तो इसमें मैंने लाल मिर्ची डाली है और सरसों के दाने डाले हैं। ये तड़का जब अच्छे से चटक गया है तो मैंने इसको चटनी के ऊपर डाल दिया है। लो तो बनकर तैयार हो गई हमारी यमी सी चटनी। इसे आप किसी भी साउथ इंडियन डिश के साथ खाओ। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक करो, चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करो, शेयर करो। Thank you.